मैं एक्टर इसलिए बना, क्योंकि मेरे एक प्रॉब्लम थी मैं एक इंट्रोवर्ट था, मैं फैमिली में सबसे छोटा था मुझे इतना लाड़ प्यार मिला, कि जब मैं घर से बाहर जाता था तो मुझे पता नहीं था कि लोगों से कैसे बात की जाती है तो उस लाड़ प्यार की वज़ा से मैं एक शर्मीला और एक इंट्रोवर्ट बच्चा बन गया मुझे अब भी बात करनी नहीं आती मुझे स्टेज से डर लगता है As an actor, मैं उन सब फैसिनेटिंग कैरेक्टर के पीछे छुप जाता हूँ जो confident नजर आते है मुझे पक्का यकीन है कि जब मैं आपकी उमर का था तब मैं इतना smart नहीं था जितने आप लोग हूँ आपको पहले से पता है कि गला कार्ट competition क्या होती है आपको hard work, perseverance, vision, focus, self belief जिसी चीज़ों की एहमेत पहले से पता है तो मुझे इसके बारे में बात करने की जुरूत नहीं है मैं आपसे सिर्फ दो चीज़ों के बारे में बात करना चाहता हूँ अपने सपनों का पीछा करना और अपने सपनों को असल में जीना जब मैं अपने career की शुरुआत कर रहा था तो बदकिस्मती से दो वाते मुझे किसी ने नहीं बताए थी और वो दो वाते हैं काम्याभी के बारे में एक सबसे बड़ा जूट और एक सबसे बड़ा सच सबसे बड़ा जूट ये है कि money plus recognition is equal to happiness is equal to success मैं एक बहुत middle class family से आता हूँ जब मैं बड़ा हो रहा था तब पैसा हमारी सबसे बड़ी problem दी मुझे पैसों से बहुत फरक पड़ता था और मेरी family की तीन generations ने कभी ये महसूस नहीं किया कि fame आखिर क्या होता है तो basically पैसा और recognition दोनों missing थे जो मुझे चाहिए थे मेरी शुरुआत एक failure के तोर पर हुई मेरी family ने मुझे से कहा कि मुझे engineer बनना होगा medical failure मेरी sisters के लिए book थी तो एक बार अगर मैं engineer बन गया तो मैं civil services के exam दे सकता था और फिर उसके बाद शायद खुशियों के सारे दर्वाजे खुल जाते और मैं हमेशा के लिए कामियाब और हमेशा के लिए खुश रह सकता था तो जब मैं बड़ा हो रहा था तब easy मेरी conditioning हुई थी तो मैं पढ़ाई में बहुत अच्छा बन गया 10th के exams में मैं काफी अच्छे marks लाया और फिर मैं 12th के लिए देली चला गया वहाँ मैंने एक अच्छे स्कूल में admission ले लिया और विद्या मंदिर फिट जी समेथ कई कोचिंग इंस्टिटूट्स में भी admission ले लिया उस समय मैं मेरे जैसे ही तीन experience के साथ room share करता था इसका मतलब वहाँ अपने school assignments finish करने के बाद engineering entrance exams की पढ़ाई करने के बाद मुझे अपने कपड़े दोना पड़ते थे खुद के लिए खाना बनाना पड़ता था लेकिन मैं complain नहीं करता था क्योंकि मैं अपनी life में पहली बार कामयाब इंसान बनने के बहुत करीब था तो finally मैं कई engineering colleges के लिए select हो गया और मैंने decide कि मैं Delhi College of Engineering में admission लूँगा मेरी family में जश्न बन रहा था finally अब मैं रुक कर सांस ले सकता था मैं खुछ से कह रहा था कि तुम्हें पता है तुमने कर दिखाया तुम्हें तो खुश होना चाहिए लेकिन इससे काम नहीं बन रहा था कुछ ना कुछ missing था एक खाली बन को मैं महसूस कर सकता था तो मैंने सोचा कि मुझे शायद और बड़ी कामयावी की ज़रूरत है जब मैं 18-19 साल का था तो किसी वज़ा से मुझे future में present से ज़्यादा खुशी और ज़्यादा कामयावी दिखाई दिती थी तो मैंने civil services के exams के तैयारी करना शुरू कर दी मैं मान रहा था कि मैं इसे pass कर ही लूँगा लेकिन मैं बोर हो गया और यूपेस से exams बहुत दूर थे इस दोरान मुझे थेडर करने का खयाल आया और मैंने सोचा कि मुझे अपनी shyness खतम करने के लिए dance सीखना चाहिए और एक reason ये था कि मेरे engineering course में कोई लड़की नहीं थी मुझे एक धोके जैसा feel हुआ आप entrance exams crack करते हो और आपको पता चलता है कि वहाँ कोई लड़की ही नहीं है तो किसी ने मुझे बताया कि dance school में बहुत good looking लड़की आए तो मैंने सोचा कि चलो वहाँ जाते हैं तो जब मैंने performing arts शुरू किया तो एक चीज के लिए मैं sure था वह ये कि ये मुझे बहुत पसंद आ रहा था और तीन साल बाद मैं campus में बेट कर ये सोच रहा था कि ठीक है मुझे performing arts बहुत पसंद दे और कुल मिलाकर मुझे पैसा और फेहमी तो चाहिए तो क्यों ना मैं एक film star बन जाओ मैं बहुत serious था third year में मैंने engineering छोड़ दी मैं डिग्री से engineering डिग्री से बस दो semester दूर था मैं मुंबई आ गया और पूरी तरह से theater में घुज गया और actor बनने के लिए जो skills की ज़रूरत थी वो सीखना मैंने शुरू कर दी और उस time मैं single room kitchen में छे दूसरे लड़कों के साथ रहता था लेकिन इस time मैं तयार था इस time मैं एक फरक था वो ये कि मैं बहुत जोश में था मेरा self respect दाव पर लगा हुआ था इसलिए मुझे हर किसी को एक बात साबित करनी थी मुझे अपने परिवार को एक बात साबित करनी थी और सबसे जरूरी मुझे खुद को एक बात साबित करनी थी और ये वो टाइम था जब मैं एक background dancer था और मैं हर उस star के पीछे dance कर रहा था जिनके बारे में आप सोच सकते हो शारुक खान, शाहिद कपूर, हर कोई और मैं उनके पीछे dance करते हुआ ये सोचता था कि मैं बस तीन कदम तो दूर हूँ मुझे बस वहां तक तो जाना है जहां वो star dance कर रहा है और फिर मेरे life के हर चीज़ ठीक हो जाएगी तो ऐसे ही चलता रहा और दो साल बाद, guess what मुझे मेरा पहला बड़ा break मिला मैं एक prime time TV शो के लिए select कर लिया गया था ये serious लिए एक बड़ा break था क्योंकि मैंने पैसा कमाना शुरू कर दिया था और लोगों ने मुझे पहचानना शुरू कर दिया था इमानदारी से बताऊं तो मैं जान बूज़ कर मौस गूमने जाता था ताकि लोग मुझे देखें, smile करें, मेरा autograph लें और मैं खुद को पहली बार टीवी पर देख रहा था आपको कोई आइडिया निये कि जब मेरे जैसा इनसान खुद को टीवी पर देखता है तो कैसा लगता है मैं रोज खुद को टीवी पर देख रहा था ये बहुत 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 बढ़ा नशा था मैंने ये भी देखा कि मेरे जो दोस्त इस सफर में मेरे साथ नहीं थे अचानक से उभर कर आने लगे वो शोब बहुत पॉपिलर हो गया मैं बहुत पैसा बना रहा था और एक समय ऐसा भी आया जब मुझे पैसों से फरक पढ़ना बंद हो गया और मैं और ज़्यादा पॉपिलर होते ही जा रहा था अब मैं उन मॉल्स में नहीं जा सकता था जहां मैं अकेले जाया करता था तो मुझे किसी की जरूरत थी जो मुझे लोगों से बचा सके आप समझ रहे हो ना मैं क्या कह रहा हूँ मैंने अपने लिए पहला ड्रीम हाउस खरीदा मैंने अपने लिए मेरी ड्रीम कार खरीदी और मैं आपको ये भी बता दू कि अब जितना मुझे फीमेल आटेंशन मिल रहा था उतना मेरे इंजिनरिंग कॉलेज के दोस्त बस सपने में ही सोच सकते थे मैं बहुत अच्छा टाइम बिता रहा था और तब ही कुछ अजीब सी चीज मेरे साथ होती है मुझे इस फैम और पैसों के आदत हो जाती है और मैं फिर से धोका खाया हुआ महसूस करने लगता हूँ जो सबना में जी रहा था मैंने इसके लिए 10-15 साल इंतिजार किया था मुझे खुशी का और काम्याबी का वादा किया गया था लेकिन ये चीजे मेरे पास सिफ कुछ ही दिन रही मैं खुश नहीं था ऐसा कैसे हो सकता है मुझे सकसेस का ये वर्जिन अच्छा नहीं लगा मुझे फिर से प्रिजेंट से ज़्यादा फ्यूचर में ज़्यादा काम्याबी और खुशी दिखने लगी तो मैंने डिसाइड किया कि मैं कुछ और करूँगा अब आती है दूसरी बात सबसे बड़ा सच मुझे पता चला कि जो चीजे हमें बड़ी दिखती है मैं यहां बहुचूँगा मैं अपनी लाइफ को कंट्रोल में रखना चाता था मुझे अपने फ्यूचर को लेकर जुनून सवार था मैं पास्ट की पूरी रिस्पॉनसिबिलिटी तो ले रहा था लेकिन मैं पास्ट और फ्यूचर के बीच में जूल रहा था और प्रेजेंट में नहीं जी रहा था मुझे पता चला कि जब मैं स्टेज पर या कैमरा के सामने पौफॉर्म करता हूँ तो बहुत एक्साइटेड रहता हूँ मैं उसमें इतना खो जाता हूँ कि मुझे पास्ट और फ्यूचर की फिक्र नहीं रहती मैं बस उस लम्हें को जीता था और जब मैं पौफॉर्म कर रहा होता था तब सही माइनों में मैं जिन्दा होता था और पहली बार मुझे पर विश्वास करिए कि पहली बार मैंने ये समझा कि सकसेस का असल मतलब क्या होता है ये पैसा और फेम नहीं था ये प्रेजेंट था और एकसाइटमेंट था जब मैं स्कूल में था तो चार बजे से साड़े पांच बजे तक का समय ऐसा था जब मुझे बाहर जाना और खेलना अलाओड था मुझे इंजीनियर बनने के लिए कहा गया था लेकिन मैं तो कुल मिलाकर बस चार बजने का इंतिजार करता था और चार बजते ही मैं बाहर जाकर खेलता था और वो देड़ घंटा मुझे पांच मिनिट्स के जैसा लगता था मैं इसे तब नहीं समझ पाया लेकिन अब बहुत honestly और बहुत confidently मैं आपसे ये कह सकता हूँ कि मैं वो चार बज़े से साड़े पांच बज़े वाला टाइम राइट ना हूँ पिछले पांच सालों से जी रहा हूँ cause और effect अलग-अलग चीज़े नहीं है excitement यी cause है, excitement यी effect है तो पांच साल बाद मैं यहां हूँ और मेरे पास बहुत सारा पैसा और फेम है लेकिन अब मेरी लाइफ में पैसा और फेम की कोई उकात नहीं है कि अब मेरे लाद मेरे नहीं है